दोस्तों आज मैं एक ऐसा बुक लेके आया हूँ एक ऐसा टेक्नीक लेके आया हूँ जो अगर आप फॉलो करें आप अपने लाइफ में तो जो कुछ भी आप चाहें अपने लाइफ में पा सकते हैं जी हाँ दोस्तों एक ऐसा टेक्नीक है जो बहुत सारे बिजनसमेन बहुत सारे student और बहुत सारे employee यूज किये हैं और उनसे बहुत सारे changes अपने life में पाए हुए हैं दोस्तों इस book का नाम है the silver mind control method and इस book के लेकर है जो silver जो silver इस method को use किये हैं और उन्होंने बहुत सारे लोगों को ऐसा method को use करने के लिए प्रेरित किया जिन को बहुत सारे फायदा मिला दोस्तों इसमें simple technique देया गया है simple method देया गया है इस book का total मैं 6 method आपको बताने वाला हूँ जो बहुत इस simple है लेकिन अगर इसको आप अपने life में उतारते हैं इसको आप use करते हैं तो आप जो जो चाहे अपने life में पा सकते हैं, दोस्तों बहुत सारे चीज़ें ऐसे life में होती हैं कि छोटी-छोटी चीज़ें हम ignore कर देते हैं, अगर हम उसको follow करें, उसको हम use करें, proper use करें, तो आप जो चाहें वो अपने life में आप पा सकते हैं, दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करे और अपनी subconscious mind को एक proper guidance दे सकें कि आपको क्या करना है, क्या सोचना है आपको, वो proper आप कर सकते हैं दोस्तों जैसे आपको पता है कि हमारे brains की different waves होती हैं और अलग-अलग state में अलग-अलग उसकी waves होती हैं जब आप सो रहे होते हैं तो हमारे mind different kind of waves produce कर रहा होता है जब आप जगरे होते हैं तो different kind of waves produce होते हैं जब आप किसी चीज़ को लेके गहरी सोच में पड़े हैं तो आपका mind different kind of waves release करता है दोस्तों अगर वो आपके mind को control करना आपको आगया अगर ये silver mind control method आपको आगया आपको अपने mind को control करना आगया तो दोस्तों believe कीज़े आप जो भी चाहते हैं आप अपने life में वो पा सकते हैं तो आईए method पे आते हैं method number one meditate दोस्तों लेख़क बताते हैं कि आपको silver mind control method का सबसे पहला जो method है वो meditation है अगर आपको meditation आता है अगर आपको अपने आपको control करना है अगर कुछ भी आप अपने life में पाना चाहते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको meditate करना पड़ेगा सबसे पहले आपको अपने mind को control करना पड़ेगा दोस्तों जैसे जानते हैं कि हमारा mind भजारो thoughts एक साथ चलती रहती है और हमारा mind unnecessarily चीजों से उल्जा हुआ होता है उसको पता है नहीं रहता है कि actually वो कर क्या रहा है और कौन सा चीजों को वो सोच रहा है दोस्तों अपने दिमाग को सही direction देने के लिए सही सोच करने के लिए सही proper तरीके से use करने के लिए उसको सांथ करना जुरूरी है उसको उसके लिए आपको meditate करना पड़ेगा तो अगर आप use करना चाहते हैं अगर आप silver mind control method का use करना चाहते हैं पहला method ही है कि आपको रोज meditate करना पड़ेगा दोस्तों silver mind control method में meditation का एक तरीका बताया गया है और वो तरीका अगर आप follow करते हैं तो आप easily आप अपने आपको control कर पाएंगे आप अपने mind को control कर पाएंगे और उसको उस direction में divert कर सकते हैं जिदेर आपको अपने mind को ले जाना है meditation करने के लिए आपको सांत अवस्ता में बैठ जाना है नार्मल जैसे हम लोग meditation के अवस्ता में वैसे आपको बैठना है आपके हाथ सीधा करना है सीधे बैठना है आपके रिड की हड़े एक दाम स्ट्रेट होनी चाहिए आपको अपने आखे बंद करने हैं और आखे बंद करके अपने आखों को उपर की तरफ देखना है आपके आखे बंद रहेगा लेकिन आपकी वीजन उपर की तरफ 20 डिग्रीज में रहेंगी और फिर आपको count करना है 100 से लेके 1 तक और आपको ये ध्यान देना है कि इन दोनों का जब भी आप count करें आपकी 1 count से दूसरी count पर 2 second का gap होना चाहिए फिर आपको 100 के बाद पहले 100 count करना है फिर 2 second wait करना है फिर आपको 99 count करना है फिर आपको 2 second wait करना है फिर आपको 98 count करना है फिर आपको 2 second wait करना है फिर आपको 97 count करना है ऐसे आपको count करके 1 तक आना है और ये आपको continuously 10 दिन करना है जब ऐसे आप करेंगे तो आपका दिमाग धि लगेगा और फिर आप आपका दिमाग कंट्रोल कर पाएंगे जब आप 10 दिन ऐसे करेंगे तो आप कुछ कमफटेबल लगने लगेगा और जब भी आप ये काउंट कर लें तो फिर आप अपने आई ओपनिंग करने के लिए आपको पांच तक काउंट करना है और वो पांच तक काउंट में भी आप 2-2 सेकंड के गाप दें जैसे 5,4,3,2,1 और फिर आप अपने आईज ओपन क करने के बाद आप अपने आपको बोलें कि मैं पहले से बहतर फिल कर रहा हूं मैं बहतर हो रहा हूं और यह सिलवा टेक्निक मुझे और भी बहतर कर रही है मैं अपने माइंड को कंट्रोल कर सकता हूं जो मैं चाहता हूं वो मैं अपने लाइफ में पा सकता हूं जब तक मै मैं नहीं चाहूंगा मेरा मैंड इधर उधर कहीं नहीं भठकेगा दोस्तों बिलीव कीजिए जब ऐसा मेडिटेट आप करेंगे आप अपने आप में डिफ्रेंस पाएंगे आप खुद फील करेंगे कि कितने चीज़ें चेंच हो रही हैं और दस दिन आपको हंड़ेट से ल और फिर आप महीनी में 30 देज बाद आपको ये पता चलेगा कि आप अपने माइंड को जब चाहें तब सांथ कर सकते हैं उसको मेडिटेट कर सकते हैं तो दोस्तों इन चीज़ों का खास ध्यान देना है कि जब भी आप मेडिटेट करें ये टेक्नीक आप यूज करें इस कि यूज करने से आपको 100% कंट्रोल अपने माइंड पे हो जाएगा और जब आप अपने माइंड पे कंट्रोल कर पाएंगे तो आप अपने माइंड को जैसे चाहें वैसे काम करा सकते हैं दोस्तों जैसे आपको पता है कि हमारा जो माइंड होता है वो पूरा पावर हाउस होता है उसकी ताकत को आपको अंदाजा नहीं है और इंफाक्ट हम human beings उसके अंदाजा अभी तक नहीं लगा पाएं इसमें बहुत सारे researches अभी चल रही है कि हमारा mind कितना ताकतवर होता है आप इसको जैसे यूज करेंगे जैसे इसको आप अच्छा से यूज करेंगे उतना ही आपको यह benefit देने वाला है दोस्तों यह powerhouse को अगर आप अच्छे से यूज करते हैं तो यह आपको benefit देता है लेकिन अगर इसको आपको अच्छे से यूज़ करना नहीं आता तो यह आपको बरबाद भी कर देता है दोस्तों यही कारण है कि बहुत लोगों को आपने देखा होगा कि वो अमीर होते जाते हैं लाइफ में बहुत सक्सेस होते हैं और बहुत लोग गरीब होते जाते हैं और दिन प्रते दिन और भी गरीब होते जाते हैं और वो पता नहीं उनके लाइफ में क्या होता है कि वो बहुत बत्तर रिस्तिती में आ जाते हैं दोस्तों सिर्फ यह की कारण होता है कि वो लोग अपने mind को proper तरीके से control नहीं कर पाते method number two mirror of the mind दोस्तों जब भी भी आप अपके life में problem हो आपको वो पल याद करना है कि जब आप किसी भी problem से उभर के बाहर आए थे उसको उस वक्त को आप use कीजे उस वक्त को आप याद कीजे सोचे आपके life में अभी कोई problem है लेकिन पिछले वाले किसी problem को आपने solve किया था और उससा solve किया था तो जो आपके खुशी आपके दिमाग में आई थी यो वो पल को आप याद कीजे और यह ऐसा हमेशा करते रहिए जभी भी आपके life में कभी problem है जब उस problem को solve किये थे आप और आपके अंदर वो खुशी आए थी उस पल को आप याद कीजे और आपने आपको यह एहसास दिलाए कि मैं बहुत सारे ऐसे problems अपने life में मैं solve कर चुका हूँ और life में कोई भी problem मेरी आएगी उसको मैं easily solve कर सकता हूँ दोस्तों हमारा mind बहुत strong है बहुत powerful है अगर उसको हम proper रास्ता देते हैं उसको हम बोलते हैं उसको हम बताते हैं कि हमारे life में यह problem है believe किजिए दोस्तों वो solution हमें देगा उसको solve कर करेगा लेकिन इससे आपको हदास नहीं होना है अगर आपके life में कोई problem है तो आपको positive रहना है और positive रहने के लिए आपको हमेशा उन चीज़ों को याद करना है जो आप अपने life में problem solve किये थे जब आप ऐसा याद करेंगे तो आपको अपने आपनी confidence आएगा आपको अपने mind का confidence आएगा और आपका mind आपको खुद बोलेगा कि मैं कोई भी problem solve कर सकता हूँ और कोई भी problem आपके life में हो आप उसको easily solve कर पाएंगे मेतर नमबर 3 Three fingers technique दोस्तों लेकर बताते हैं कि हमारे life में एक बहुत simple technique है अगर इसको आप use करते हैं तो आप अपने life में बहुत सारी चीज़ें याद रख सकते हैं जो आप भोल जाते हैं लेकर बोलते हैं कि जब भी आप कुछ ऐसे चीज़ पढ़ रहे हैं या ऐसा चीज़ याद कर रहे हैं या कुछ ऐसा important चीज़ आपके life में हो रहा है जिसको आप हमेशा याद रखना चाहते हैं तो आप अपने अंगुठा और first और second finger को एक साथ रखें और अपने आपको बोलें कि जब भी भी मैं किसी चीज़ को याद करना चाहता हूं तो ये मैं तीन अंगलियों को जोड़ूंगा तो धिरे-धिरे आपको ये आदत बन जाएगी और जबी भी आप तीन अंगलियों को जोड़ेंगे और आपके life में जो भी चीज़ हो रहा होगा वो आपके दिमायद में ऐसे record हो जाएगा जो कभी भी आप भूल नहीं पाएँगे तो दोस्तों ऐसा आपको हमेशा याद दिलाना है कि दोस्तों ये एक दिन में होगा नहीं आपको practice करना पड़ेगा हो सकता है आपको दो हफ्ते लगे चार हफ्ते लगे या महीने लगे बट आपको जैसे ये टेकनीक आपको धबलब हो जाएगी जबी भी आप कुछ याद रखना चाहते हैं जबी भी आपके लाइफ में कुछ ऐसी घटना हो रही है जो आप बहुत important है या कुछ आप पढ़ रहे हैं जो आप कभी भूलना नहीं चाहते हैं आप ये अपने तीने अंगलियों को एक साथ जोड़िए और अपने आपको बोलिए कि ये मैं कभी नहीं बोलूँगा ये मैंने अपने अंगलियों को जोड़ के रखा है और वो आपके दिमाग में ऐसे रिकॉर्ड हो जाएंगी कि आप किसी भी हालत में उसको भूलेंगे नहीं दोस्तों जब ही भी आपको याद करना होगा आप अगेन वो तीन फिंगर्स को जोड़ेंगे आपको यो पटाक से याद आ जाएगा जो आपने याद किया था मेतर नमबर फोर दोस्तों ये दो पावर ऐसी होती है कि अगर आप अपने लाइफ में च्यूज करते हैं तो जो चाहते हैं आप वो पासकते हैं ये ऐसा पावर है कि आप किसी भी प्रॉब्लम में हो किसी भी समस्या में हो आप उससे बाहर आ सकते हैं आप उसको उभर कम कर सकते हैं आपे स्ट्रॉंग हो सकते हैं आप किसी भी इस्तिती में हो अपने आपको समाल सकते हैं और वो दो चीज़े हैं दोस्तों आपको अपने आपको रियलाइज दिलाना है आपको अपने आपको बोलना है कि मैं बहतर हूँ मैं बहतर हो रहा हूँ मैं इन प्राब्लम्स से बाहर आ सकता हूँ मैंने इन प्राब्लम्स को बाहर आ रहा हूँ मेरे लाइफ में अच्छे चीज़े हो रही है दोस्तों ये आपको repeat करना है एक तो आपको बोलना है कि जब आप बोलें तो आपके कान में ये बात सुनाए लें और second चीज़ आपको ये feel करना है ये दो चीज़ें आपको हमेशा याद रखना है दोस्तों ऐसे regular days में भी अगर आप ये दो टेकनिक आप सुबह दो भर में और साम को आप use करते हैं आप अपने life में हमेशा आप ये दो चीज़ें याद करते हैं वो चीज़ें आप बोलते रहते हैं आप feel करते रहते हैं तो believe किज़ें आप हमेशा confidence रहेंगे हमेशा आप positive रहेंगे अगर आपके life में कोई problems भी हैं तो वो भी automatically चले जाएंगे मेथर नमबर 5 Mind control over sickness दोस्तों अगर आप sick हैं अगर आप कुछ ऐसी बिमारी से आप जोज रहे हैं कुछ भी बिमारी हो सकती हैं तो अगर आप उसे overcome करना चाहते हैं तो दोस्तों सबसे बड़ा जो power tools है वो हमारा mind है दोस्तों दवाई के बाद हमारा जो mind है कोई भी दवाई तभी भी काम करता है जब हम अपने आपको अपने mind को या हम अपने mind को वो चीज़ों को बोलते हैं कि हम ठीक हो रहे हैं तो अगर आप ये टेकनिक आप अपने life में use करना चाहते हैं तो आप किसी भी बिमारी से बाहरा सकते हैं आपको बस ने आपको ये यकीन दिलाना है कि मैं ठीक हो रहा हूँ मैं बहतर हो रहा हूँ मैं कल से आज बहतर हूँ मेरा blood flow normal हो रहा है मेरा BP normal हो रहा है मेरा sugar control हो रहा है मैं बहतर हो रहा हूँ जैसे आप अपने mind को ये बोलते हैं दोस्तों आपकी subconscious mind को ये बात पता चलता है और वो आपकी internal जो mechanism है आपकी body की, उसको strong करने में लग जाता है, वो message सारे sales को देता है आपकी body की, कि आप ठीक हो रहे हैं, तो एक ऐसा hormone release होता है, जो सारे body को, सारे sales को, सब को ये information जाती है, कि आप ठीक हो रहे होते हैं, और सारे sales ठीक करते हैं, दोस्तों ऐसा बहुत बार research हुआ है, बहुत बार डॉक्टर्स ने, ऐसे सलाह दिया है patients को, कि वो positive रहे हैं, वो अपने आप को बोलें कि वो ठीक हो रहे हैं, और ऐसे करने से उनको बहुत फायदा हुआ है, तो दोस्तों ये technique हम लोग sickness पे भी use कर सकते हैं, ये silver mind control method जो है, वो अगर आप use करें, ये technique आप use करें, तो आप पाएंगे कि अगर आप किसी बिमारी से aggressive हैं, आप ठीक हो जाएंगे, नौर्मल बिमारी से भी आप ठीक हो जाएंगे, और भारी गंभीर बिमारी से भी आप ठीक हो जाएंगे, दोस्तों ये कैसा research किया गया है, कि एक पर एक ही type के जो patients है, उनको दो group ग्रूप में रखा गया दोनों को एक को तो मेडिसिंस दे गई और दूसरे को नॉर्मल विटामिन्स की गोलियां दे गई दोनों को यकीन दिलाए गया कि आप ठीक हो रहे हैं और दोनों में से पता चला कि दोनों ठीक हो गए दोस्तों जब ये डॉक्टर से पुछा गया कि दूसरों को तो मेडिसिन देया गया ये तो ठीक है कि मेडिसिन ने उन पर अस्थर किया और वो ठीक हो गए बट जो दूसरा ग्रूप था उन में तो आपने सिर्फ विटामिन्स की गोलियां थी वो कैसे ठीक हो गए तो डॉक्टर्स ने बोला कि उनको दिमाग में ये परत पता था कि उनकी जो मेडिसिन है वो उनकी बिमारी के लिए है और वो अपने आपको हमेशा बोलते रहते थे कि मैं ठीक हो रहा हूं मैं बहतर हो रहा हूं और उनका माइंड उनका जो माइंड का पावर है वो उनकी बॉड़ी की सारी बिमारियों को उनको हील कर दिया तो दोस्तों हमारे बॉड़ी के अंदर हीलनेस पावर होती है उसको सिर्फ हमें जगाना है कुछ भी हमारे दिमाग में है तो उसको हमें मेसेज सिर्फ पहुंचाना है हमारे जो पुद्रत ने बनाया है हमारी बोडी को वो फुल कम्प्रीट बनाया है कुछ भी बाहर की चीज़ने की जरुवत नहीं है इसको अगर आप किसी भी बिमारी से जोज रहे हैं तो उसमें हमारे अंदर ही डॉक्टर है हमारे अंदर हिलिंग पावर है बस उसको जगाना है आपको आपको यह हिसास दिलाना है आपको उसको मेसेज देना है कि आप ठीक हो रहे हैं आप बेहतर हो रहे हैं मेतल नमबर 6 ड्रीम कंट्रोल दोस्तों अगर आप सपने देखते हैं अगर आप चाहते हैं कि सपने को आप सही यूज़ कर सकें तो ये टेक्निक एक दिया गया है जो आप जरूर आजमाए इस टेक्निक में बताया गया है कि जब भी आप सोएं आप पेपर पैंसिल लेके अपने पास सोएं अगर आपके लाइफ में कोई प्राब्लम है तो आप सोने से पहले अपने आपको बोलें कि मेरे लाइफ में ये प्राब्लम है इसको मैं सॉल्व करना चाहता हूँ मेरे आज रात ये सपना आएगा जिसमें मेरा ये प्राब्लम सॉल्व हो जाएगा ये आप तब बोलें जब आप सोने के एकदम कागार में हो आप आधा sleeping mode में हो और आधा आप जागने के स्थिति में हो तब आप ये बोलेंगे तो आपके subconscious mind के पास ये message जाएगा और फिर वो उस पे काम करेगा और दोस्तों आप believe किजिए आपको ऐसे सपने आएंगे जिसमें आपको ये problem solve होता हुए दिखेगा और जब आपको वो सपने आए जब भी आप जगें आप उस सपने को लिख लें जिससे आप समझ जाएं दोस्तों जब भी कुछ भी ऐसा आपका problems का answer आपके सपने में आए तो आप उसको जरूर follow करें वो आपकी आत्मा होती है वो आपकी आत्मा आपको correct बताती है कि exactly आप क्या कर सकते हैं उस problem को solve करने के लिए दोस्तों आज़ा करता हूँ कि ये 6 टेकनीक आप ज़रूर use करेंगे अपने life में और silver mind control method से आप अपने life change कर पाएंगे हलो फ्रेंड्स मैं हूँ सतंदर के तिवारी दोबई से और स्वागत है आपका book summary store में जहां पे आपको मिलता है word के best book के summary जो बहुत एक कम टाइम में आप सुन सकते हैं समझ सकते हैं और book में देगे steps को आप अपने life में उतार के बहुत सारे फाइदा ले सकते हैं दोस्तों आज मैं एक ऐसा book लेके आया हूँ एक ऐसा technique लेके आया हूँ जो अगर आप follow करें आप अपने life में तो जो कुछ भी आप चाहें अपने life में पा सकते हैं जहां दोस्तों एक ऐसा technique है जो बहुत सारे businessman बहुत सारे student और बहुत सारे employee यूज किये हैं और उनसे बहुत सारे changes अपने life में पाए हुए हैं दोस्तो इस book का नाम है The Silva Mind Control Method और इस book के लेकर है Joe Silva Joe Silva इस method को यूज किये हैं और उन्होंने बहुत सारे लोगों को ऐसा method को यूज करने के लिए प्रेरित किया जिनको बहुत सारे फायदा मिला दोस्तो इसमें simple technique देया गया है simple method देया गया है इस book का total मैं 6 method आपको बताने वाला हूँ जो बहुत इस simple है लेकिन अगर इसको आप अपने life में उतारते हैं इसको आप use करते हैं तो आप जो चाहें अपने life में पा सकते हैं दोस्तो बहुत सारे चीज़ें ऐसे life में होती हैं कि छोटी-छोटी चीज़ें हम ignore कर देते हैं अगर हम उसको follow करें उसको हम use करें तो आप जो चाहें वो अपने life में आप पा सकते हैं दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि सिल्वा माइंड कंट्रोल मेथड होता क्या है दोस्तों सिल्वा माइंड कंट्रोल मेथड ये होता है कि आप अपने लाइफ में अपने आपको कंट्रोल कर सके अपनी थिंकिंग की कंट्रोल कर सके अपनी सोच को control कर सकें और अपनी subconscious mind को एक proper guidance दे सकें कि आपको क्या करना है, क्या सोचना है आपको, वो proper आप कर सकते हैं दोस्तों जैसे आपको पता है कि हमारे brains की different different waves होती है और अलग-अलग state में अलग-अलग उसकी waves होती है जब आप सो रहे होते हैं तो हमारे mind different kind of waves produce कर रहा होता है, जब आप जग रहे होते हैं तो different kind of waves produce होते हैं जब आप किसी चीज़ को लेके गहरी सोच में पड़े हैं तो आपका mind different kind of waves release करता है दोस्तों अगर वो आपके mind को control करना आपको आगया अगर ये silver mind control method आपको आगया आपको अपने mind को control करना आगया तो दोस्तों believe कीजिए आप जो भी चाहते हैं आप अपने life में वो पा सकते हैं तो आए method पे आते हैं method number one meditate दोस्तों लेखक बताते हैं कि आपको silver mind control method का सबसे पहला जो method है वो meditation है अगर आपको meditation आता है अगर आपको अपने आपको control करना है अगर कुछ भी आप अपने life में पाना चाहते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको meditate करना पड़ेगा सबसे पहले आपको अपने mind को control करना पड़ेगा दोस्तों जैसे जानते हैं कि हमारा mind हजारो thoughts एक साथ चलती रहते हैं और हमारा mind unnecessarily चीजों से उल्जा हुआ होता है उसको पता है नहीं रहता है कि actually वो कर क्या रहा है और कौन सा चीजों को वो सोच रहा है दोस्तों अपने दिमाग को सही direction देने के लिए सही सोच करने के लिए सही proper तरीके से use करने के लिए उसको सांथ करना जुरूरी है उसके लिए आपको meditate करना पड़ेगा तो अगर आप use करना चाहते हैं अगर आप silver mind control method का use करना चाहते हैं पहला method यह है कि आपको रोज meditate करना पड़ेगा दोस्तों silver mind control method में meditation का एक तरीका बताया गया है और वो तरीका अगर आप follow करते हैं तो आप easily आप अपने आपको control कर पाएंगे आप अपने mind को control कर पाएंगे और उसको उस direction में divert कर सकते हैं जिधर आपको अपने mind को ले जाना है meditation करने के लिए आपको सांत अवस्ता में बैठ जाना है normal जैसे हम लोग meditation के अवस्ता में बैठते हैं वैसे आपको बैठना है आपके हाथ सीधा करना है सीधर बैठना है आपके रिड की हड़ी एक दम स्ट्रेट होनी चाहिए आपको अपने आखे बंद करने है और आखे बंद करके अपने आखों को उपर की तरफ देखना है आपके आखे बंद रहेगा लेकिन आपकी vision उपर की तरफ 20 degrees में रहेंगी और फिर आपको count करना है 100 से लेके एक तक और आपको ये ध्यान देना है कि इन दोनों का जब भी आप count करें आपकी एक count से दूसरी count पे 2 second का gap होना चाहिए फिर आपको 100 के बाद पहले 100 count करना है फिर 2 second wait करना है फिर आपको 99 count करना है फिर आपको 2 सेकंड वेट करना है फिर आपको 98 काउंट करना है फिर आपको 2 सेकंड वेट करना है फिर आपको 97 काउंट करना है ऐसे आपको काउंट करके एक तक आना है और ये आपको continuously 10 दिन करना है जब ऐसे आप करेंगे तो आपका दिमाग धीरे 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 सांथ होने और जब भी आप ये count कर लें तो फिर आप अपने आई ओपनिंग करने के लिए आपको पांच तक count करना है और वो पांच तक count में भी आप दो-दो second के gap दें जैसे 5, 4, 3, 2, 1 and फिर आप अपने eyes open करें और eyes open करने के बाद आप अपने आपको बोलने के मैं पहले से बहतर फिल कर रहा हूँ मैं बहतर हो रहा हूँ और ये silver technique मुझे और भी बहतर कर रही है मैं अपने mind को control कर सकता हूँ जो मैं चाहता हूँ वो मैं अपने life में पा सकता हूँ जब तक मैं नहीं चाहूंगा मेरा mind इधर-धर कहीं नहीं भढ़केग दोस्तों believe कीजिए जब ऐसा meditate आप करेंगे आप अपने आप में difference पाएंगे आप खुद feel करेंगे कि कितने चीज़ें change हो रहे हैं और 10 दिन आपको 100 से लेके 1 तक काउंट करना है दस दिन के बाद आप फिर 50 से लेके 1 तक काउंट कीजिए next 5 days फिर 5 days आपको 25 से लेके 1 तक काउंट करना है फिर आपको 10 से लेके 1 तक काउंट करना है और फिर आप महिनी में 30 days बाद आपको यह पता चलेगा कि आप अपने माइंड को जब चाहें तब सांथ कर सकते हैं उसको meditate कर सकते हैं तो दोस्तों इन चीज़ों का खास ध्यान देना है कि जब भी आप meditate करें यह ऐसे टेखनीक आप यूज़ करें इस टेखनीक की यूज़ करने से आपको 100% control अपने माइंड पर हो जाएगा और जब आप अपने माइंड पर कन्टरोल कर पाएंगे तो आप अपने माइंड को जैसे चाहें वैसे काम करा सकते हैं दोस्तों जैसे आपको पता है कि हमारा जो mind होता है वो पूरा powerhouse होता है उसकी ताकत को आपको अंधाजा नहीं है और in fact हम human beings उसके अंधाजा अभी तक नहीं लगा पाए हैं इसमें बहुत सारे researches अभी चल रही हैं कि हमारा mind कितना ताकतवर होता है आप इसको जैसे उतना ही आपको यह benefit देने वाला है दोस्तों यह powerhouse को अगर आप अच्छे से यूज़ करते हैं तो यह आपको benefit देता है लेकिन अगर इसको आपको अच्छे से यूज़ करना नहीं आता तो यह आपको बरबाद भी कर देता है दोस्तों यही कारण है कि बहुत लोगों को आ आजाते हैं दोस्तों सिर्फ एक ही कारण होता है कि वो लोग अपने माइंड को प्रोपर तरीके से कंट्रोल नहीं कर पाते हैं मेथड नमबर 2, mirror of the mind दोस्तों जब भी भी आप अपके लाइप में प्रोपर याद करना है कि जब आप किसी भी प्रोपर से उभर के बाहर आए थे उसको उस उस वक्त को आप यूज कीजिए उस वक्त को आप याद कीजिए सोचे आपके लाइफ में अभी कोई प्रॉब्लम है लेकिन पिछले वाले किसी प्रॉब्लम को आपने सॉल्व किया था और उसा सॉल्व किया था तो जो आपके खुशी आपके दिमाग में आई थी वो पल को आप याद किजे और यह ऐसा हमेशा करते रहिए जबी भी आपके लाइफ में कभी प्रॉब्लम है जब उस प्रॉब्लम को सॉल्व किये थे आप और आपके अंदर वो खुशी आए थी उस पल को आप याद किजे और आपने आपको यह एहसास दिलाएए कि मैं बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स अपने लाइफ में मैं सॉल्व कर चुका हूँ और लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम मेरी आएगी उसको मैं इजली सॉल्व कर सकता हूँ दोस्तों हमारा माइंड बहुत स्ट्रॉंग है बहुत पाउरफुल है अगर उसको हम proper रास्ता देते हैं उसको हम बोलते हैं उसको हम बताते हैं कि हमारे life में ये problem है believe किजिए दोस्तों वो solution हमें देगा उसको solve करके देगा लेकिन इससे आपको हदास नहीं होना है अगर आपके life में कोई problem आए तो आपको positive रहना है और positive रहने के लिए आपको हमेशा उन चीज़ों को याद करना है जो आप अपने life में problem solve किये थे जब आप ऐसा याद करेंगे तो आपको अपने आप में confidence आएगा आपको अपने mind का confidence आएगा और आपका mind आपको खुद बोलेगा कि मैं कोई भी problem solve कर सकता हूँ और कोई भी problem आपके life में हो आप उसको easily solve कर पाएंगे method number three three fingers technique दोस्तों लेकर बताते हैं कि हमारे life में एक बहुत सिंपल टेकनीक है अगर इसको आप use करते हैं तो आप अपने life में बहुत सारी चीज़ें याद रख सकते हैं जो आप भोल जाते हैं लेकर बोलते हैं कि जब भी आप कुछ ऐसी चीज़ पढ़ रहे हैं या ऐसा चीज़ याद कर रहे हैं या कुछ ऐसा important चीज़ आपके life में हो रहा है जिसको आप हमेशा याद रखना चाहते हैं तो आप अपने अंगुठा और first और second finger को एक साथ रखें और अपने आपको बोलें कि जब भी भी मैं किसी चीज़ को याद करना चाहता हूं तो ये मैं तीन अंगलियों को जोड़ूँगा तो धिरे-धिरे आपको ये आदत बन जाएगी और जबी भी आप तीन अंगलियों को जोड़ेंगे और आपके life में जो भी चीज हो रहा होगा वो आपके दिमायक में ऐसे record हो जाएगा जो कभी भी आप भूल नहीं पाएँगे तो दोस्तों ऐसा आपको हमेशा याद दिलाना है कि दोस्तों ये एक दिन में होगा नहीं आपको practice करना पड़ेगा खोज सकता है आपको दो हफ्ते लगे चार हफ्ते लगे या महीने लगे बट आपको जैसे ये टेकनीक आपको धबल अब हो जाएगी और अपने आपको बोलिए कि ये मैं कभी नहीं भोलूँगा ये मैंने अपने अंगलियों को जोड के रखा है और वो आपके दिमाग में ऐसे record हो जाएंगी कि आप किसी भी हालत में उसको भूलेंगे नहीं दोस्तों जभी भी आपको याद करना होगा आप अगेन वो तीन फिंगर्स को जोड़ेंगे आपको ये पटाक से याद आ जाएगा जो आपने याद किया था मेथड नमबर फोर दोस्तों ये दो पावर ऐसी होती हैं कि अगर आप अपने लाइफ में यूज करते हैं तो जो चाहते हैं आप वो पासकते हैं ये ऐसा पावर है कि आप किसी भी प्रॉब्लम में हो, किसी भी समस्या में हो आप उससे बाहर आ सकते हैं आप उसको उभर कम कर सकते हैं आप इस्ट्रॉंग हो सकते हैं आप किसी भी इस्तिती में हो अपने आपको समाल सकते हैं और वो दो चीजे हैं दोस्तों आपको अपने आपको रियलाइज दिलाना है आपको अपने आपको बोलना है कि मैं बहतर हूँ मैं बहतर हो रहा हूँ मैं इन प्राब्लम्स से बाहर आ सकता हूँ मैंने इन प्राब्लम को बाहर आ रहा हूँ मेरे लाइफ में अच्छी चीज़े हो रही है दोस्तों ये आपको रिपीट करना है एक तो आपको बोलना है कि जब आप बोलें तो आपके कान में ये बात सुनाए दे और सेकंड चीज़ आपको ये फील करना है ये दो चीज़ें आपको हमेशा याद रखना है दोस्तों वैसे रिगुलर डेज में भी अगर आप ये दो टेकनिक आप सुबह दोपर में और साम को आप यूज करते हैं आप अपने लाइफ में हमेशा आप ये दो चीज़ें याद करते हैं को चीज़ें आप बोलते रहते हैं आप फील करते रहते हैं तो बिलीफ किज़े आप हमेशा confidence रहेंगे हमेशा आप positive रहेंगे अगर आपके लाइफ में कोई problems भी हैं तो वो भी automatically चले जाएंगे मेथड नमबर 5 Mind Control Over Sickness दोस्तों अगर आप sick हैं अगर आप कुछ ऐसी बिमारी से आप जोज रहे हैं कुछ भी बिमारी हो सकती हैं तो अगर आप उससे overcome करना चाहते हैं तो दोस्तों सबसे बड़ा जो power tools है वो हमारा mind है दोस्तों दवाई के बाद हमारा जो mind है कोई भी दवाई तभी भी काम करता है जब हम अपने माइंड को वो चीजों को बोलते हैं कि हम ठीक हो रहे हैं तो अगर आप ये टेकनीक आप अपने life में use करना चाहते हैं तो आप किसी भी बिमारी से बाहरा सकते हैं आपको बस ने आपको ये यकीन दिलाना है कि मैं ठीक हो रहा हूं मैं बہतर हो रहा हूं मैं कल से आज बہतर हूं मेरा blood flow normal हो रहा है मेरा BP normal हो रहा है मेरा sugar control हो रहा है मैं बہतर हो रहा हूं जैसे आप अपने mind को यह बोलते हैं दोस्तों आपकी subconscious mind को यह बात पता चलता है और वो आपकी internal जो mechanism है आपकी body की उसको strong करने में लग जाता है वो message सारे sales को देता है आपकी body की कि आप ठीक हो रहे हैं तो एक ऐसा hormone release होता है जो सारे body को, सारे sales को सब को ये information जाती है कि आप ठीक हो रहे होते हैं और सारे sales ठीक करते हैं दोस्तों ऐसा बहुत बार research हुआ है बहुत बारे doctors ने ऐसे सलाह दी है patients को कि वो positive रहे हैं वो अपने आप को बोलें कि वो ठीक हो रहे हैं और ऐसे करने से उनको बहुत फायदा हुआ है तो दोस्तों ये technique हम लोग sickness पे भी यूज़ कर सकते हैं ये silver mind control method जो है वो अगर आप यूज़ करें तो आप पाएंगे कि अगर आप किसी बिमारी से aggressive है आप ठीक हो जाएंगे normal बिमारी से भी आप ठीक हो जाएंगे और भारी गंभीर बिमारी से भी आप ठीक हो जाएंगे दोस्तों ये कैसा research किया गया है कि एक पर एक ही type के जो patients है उनको दो group में रखा गया दोनों को एक को तो medicines दे गई और दूसरे को normal vitamins की गोलियां दे गई दोनों को यकीन दिलाया गया कि आप ठीक हो रहे हैं और दोनों में से पता चला कि दोनों ठीक हो गए दोस्तों जब ये doctor से पुछा गया कि दूसरों को तो medicine दे गया ये तो ठीक है कि medicine ने उन पर अस्तर किया और वो ठीक हो गया बट जो दूसरा group था उनमें तो आपने सिर्फ vitamins की गोलियां थी वो कैसे ठीक हो गया तो doctors ने बोला कि उनको दिमाग में ये पता था कि उनकी जो medicine है वो उनकी बिमारी के लिए है और वो अपने आपको हमेशा बोलते रहते थे कि मैं ठीक हो रहा हूँ मैं बहतर हो रहा हूँ और उनका mind उनका mind का power है वो उनकी body की सारी बिमारीयों को उनको heal कर दिया तो दोस्तों हमारे अंदर हमारे body के अंदर illness power होती है उसको सिर्फ हमें जगाना है कुछ भी हमारे दिमाग में है तो उसको हमें message सिर्फ पहुंचाना है हमारे जो पुद्रत ने बनाया है हमारे body को वो full complete बनाया है कुछ भी बाहर के चीज़ें के जरुवत नहीं है इसको अगर आप किसी भी बिमारे से जोज रहे है तो उसमें हमारे अंदर ही doctor है हमारे अंदर healing power है बस उसको जगाना है आपको आपको यह एहसास दिलाना है आपको उसको message देना है कि आप ठीक हो रहे हैं आप बहतर हो रहे हैं मेतल नमबर 6 dream control दोस्तों अगर आप सपने देखते हैं अगर आप चाहते हैं कि सपने को आप सही यूज कर सकें तो यह technique एक दिया गया है जो आप जरूर आजमाए इस technique में बताया गया है कि जब भी आप सोएं आप paper pencil लेके अपने पास सोएं अगर आपके life में कोई problem है तो आप सोने से पहले अपने आपको बोलें कि मेरे life में यह problem है इसको मैं solve करना चाहता हूँ मेरे आज रात यह सपना आएगा जिसमें मेरा यह problem solve हो जाएगा यह आप तब बोलें जब आप सोने के एकदम कागार पे हों आप आधा sleeping mood में हों और आधा आप जागने के स्थिति में हों तब आप यह बोलेंगे तो आपके subconscious mind के पास यह message आएगा और फिर वो उस पे काम करेगा और दोस्तों आप believe किजिए आपको ऐसे सपने आएगे जिसमें आपको यह problem solve होता हुआ दिखेगा और जब आपको वो सपने आए जब भी आप जगें आप उसको उस सपने को लिख लें जिससे आप समझ जाए दोस्तों जब भी कुछ भी ऐसा आपका problems का answer आपके सपने में आए तो आप उसको जरूर follow करें because वो आपकी आत्मा होती है वो आपकी आत्मा आपको correct बताती है कि exactly आप क्या कर सकते हैं उस problem को solve करने के लिए दोस्तों आज़ा करता हूँ कि ये 6 टेकनीक आप जरूर use करेंगे अपने life में और सिल्वा mind control method से आप अपने life change कर पाएंगे दोस्तों अगर इस book से कोई भी आपको फायदा होता है तो हमें comment book में जरूर बताएं और अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो हमारे चैनल को like कीजे, subscribe कीजे और share जरूर कीजेगा क्योंकि हो सकता है आपकी एक share से किसी के life बन जाए Thank you subconscious mind में भेग सकें तब आप जो चाहें वो पास सकते हैं जो भी चाहें वो बन सकते हैं अब देखते हैं सिल्वा mind control method क्या है इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं तो चलिए आज शुरू करते हैं mind programming वीडियो को end तक देखना और वीडियो में बताए हुई को बाहर निकालेगी पहले जान लेते हैं सिल्वा mind control की हिस्ट्री क्या है आखिर इस टेखनीक का नाम सिल्वा mind control ही क्यों पड़ा किसने किया इसका अविश्कार ये 1966 में टैकसिस के एक छोटी से सहर लारेडो में एक रेडियो रिपेर में जिसका नाम था जोसे सिल्वा जी हाँ इन्हों ने ही इस टेखनीक का अविश्कार किया था और इन्ही के नाम पर इस टेखनीक का नाम सिल्वा mind control पड़ा सिल्वा को human mind में बहुत जादा इंट्रस्ट था वो human brain की गुत्थी को समझने में काफी इंट्रस्टिट थे और वो hypnosis के बारे में भी काफी passionate थे जोसे सिल्वा दिन में अपनी रेडियो रिपेरिंग का काम करते थे और रात को वो सिग्मन फ्राइट, कार्ल जंग, अलफरेट एडलर, इन सब की किताबों को पढ़ते थे बेसिकली वह एक इंजीनियर थे और वो एनरजी के सिध्धानत को काफी अच्छे से समझते थे तो उन्होंने सोचा कि हमारे ब्रेन में भी एनरजी का बहुत बड़ा रोल है सब कुछ एनरजी तो ही है सब इसी से चलता है और फिर उन्होंने इस पर परियोग करना शुरू कर दिया और इनकी इस टेकनीक से उन्होंने पाया कि इस एक्सपेरिमेंट से माइंड के अल्फा लेवल में चेंजिस हो रहे है अब ये हमारे माइंड के अल्फा लेवल पोजीशन क्या है देखिए जब आप मेडिडेशन करते हैं मतलब आप ध्यान में होते हैं तो उस समय हमारे प्रेन के अंदर की जो सिच्वेशन होती है या जो भी कुछ हो रहा होता है हमारे दिमाग में उसी पोजीशन को अल्फा लेवल पोजीशन कहते हैं तो इसी सिद्धान से सिल्वा ने खुज निकाला कि कोई भी इंसान माइंड के इस एलफा लेवल में कॉंशियस होकर एकसेस कर जाए और उसी समय वो जो चाता है अपनी उस चाहत को अपने माइंड के सबकॉंशियस माइंड में फिड कर दे यानि भेज दे उससे वे इंसान अपने जीवन में वो सभी चीजें अस्तित्म में ला सकता है जो चाहें वो पा सकता है It is simple, वे अपने शरीर की एनरजी लेवल को बढ़ा सकता है अपने सभी नेगेटिव विचार को पॉजेटिव विचार में बदल सकता है वो अपने depression को अपनी मरजी से खत्म कर सकता है and believe me ये method काम भी करता है विश्व के कही सारे जाने माने लोगों ने इस method को अपनाया है और वो जो चाते थे उन्होंने कर दिखाया है अब वो चाहे आर्थिक problem हो, सामाजिक problem हो या आध्यात्मिक problem हो इन सभी problem पर आप जीत पा सकते है ऐसे दुनिया में बहुत नामी ग्रामी लोग हैं जिन्होंने इस alpha mind control की टेकनिक को इस्तेमाल करके अपने जीवन में वो सब कुछ पाया जो वो पाना चाहते थे, वो सफल हुए तो चलिए उन सफल लोगों में से कुछ नाम आपको मैं गिना देता हूँ सिल्वा ने रिचर्ड बैच को ये टेकनिक सिखाई ये एक राइटर थे और इस टेकनिक को सीखने के बाद रिचर्ड बैच ने अपनी बुक चौन्थन लिविंग स्टोन को कम्प्लीट किया और उनकी बुक छपते ही बेस सेलिंग बुक बन गई थी रसल बैकी डेन ये एक बेसवल प्लेयर थे उन्होंने ये 1975 में सिल्वा ट्रेनिंग को अटेंड किया था और 1978 में वो वर्ल्ड के फेमस बेसवल प्लेयर बन गई उन्होंने बताया था सिल्वा माइंड कंट्रोल ने मुझे पहतर कॉंसेंट्रेशन और माइंड को कैसे कंट्रोल करना है दिप्रेशन से कैसे बचना है वो सब कुछ मुझे सिल्वा माइंड कंट्रोल ने सिखाया अब इसमें सांटिस्टों ने भी इसकी पुस्टी की कि ये सिल्वा माइंड कंट्रोल काम करता है ऐसे ही दुनिया में इस मेथड को अपलाई करने वाली लिस्ट काफी लंबी है इस method को कई successful लोगों ने अपनी life में अपलाई किया जैसे जैक एंफिल्ड, बर्ट गोल्ड मैन, डॉक्टर वेन डायर, शक्ति काविन, एंड शी इस author of creative visualization, इन सम्ने इस method को यूज़ करके अपनी life को बिल्कुल change कर दिया अब देखते हैं silver method वोक कैसे करता है basically silver mind control method के five man pillar है इसके आदार पर ये technique काम करती है जिसमें first है alpha level programming alpha level programming ये वो technique है जिसके जरीए आप conscious रहकर अपने mind को subconscious mind में ले जाकर अपने मन की negativity को खत्म कर सकते हैं आप अपने विजलित मन को शांत कर सकते हैं alpha level में आप अपने mind को creative बना सकते हो ऐसे ही बहुत सारे फायदे हैं alpha level programming के अब ये शुरुबाती तोर में alpha level में जाना मुश्किल हो जाता है अगर आप जल से जल alpha level में जा सकते हैं तो आप अपनी life बस यूँ बदल सकते हैं आप हर काम में focus करने में master हो जाओगी और of course जब आपको focus अच्छा होगा तो आपकी productivity भी बढ़ेगी और जब आपकी productivity बढ़ती है तो आपको हर काम में अच्छा result मिलता है सेकिंड पिलर में आता है positive programming अब ये तो आप जानते ही होंगे हम पैदा होते हैं बड़े होते हैं हमारा समाज हमारा घर हमारे घरवाले वो सब हमारे दिमाग में कुछ ना कुछ भड़ देते हैं उसमें से जाता तर चीजे negative programming कहला ही जाती है और इसी negative programming की वज़े से हम जो चाते हैं वो कभी बन नहीं पाते है क्योंकि हमें बताया जाता है ये चीजे तुमारे लिए नहीं है ये मुश्किल है वो मुश्किल है ऐसा होई नहीं सकता तुमारे बसकी नहीं है ये सब कुछ negative programming है और इसी तरह की negative programming को बदलने के लिए silver mind control method आपको सिखाता है कि आपको किस तरह से अपने mind के negative program को बदल कर उसे upgrade करना है positive thoughts के साथ और तीसरा pillar है creative visualization कई वार ऐसा होता है कि हमारा visualization ठीक से काम नहीं करता है और हम कहते हैं कि भई मैं तो चीजों को visualize कर रहा था लेकिन मुझे वो चीज नहीं मिली तो ऐसे में आपके visualization में कहीं ना कहीं problem है वो पूरता काम नहीं कर रहा है तो इसके लिए आपकी clear visualization होनी चाहिए अगर आपकी visualization बिल्कुल clear होगी तो मंजिर आपसे दूर नहीं होगी fourth pillar है desire, believe, expectancy हम सब life में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं लेकिन हम ये नहीं जानते कि इसके शुरुवात आगे कहां से करें तो इसके लिए सबसे पहले आपका आपके goal के परती strong burning desire होना चाहिए और दूसरा आपके अंदर powerful believe होना चाहिए कि हाँ मैं ये काम कर सकता हूँ ये मुझसे ही होगा और तीसरा जो बहुत खास है expectancy आप जो भी कुछ काम करते हैं उस काम का result मिलने से पहले आपको ये believe करना है उमीद करनी है उसकी expectation करनी है कि हाँ ये मुझे पहले ही मिल चुका है और उसमें जीना शुरू करना है आपको ऐसे act करना है जैसे आप वो बन ही गए हो जो आप चाहते थे और फिप्ट पिलर तसिल्वा लाइफस्टाइल सिल्वा ने बहुत अच्छे से study किया कि जो successful लोग हैं वो daily routine को बहुत अच्छे से follow करते थे ये बात तो आपने कई बार सुनी होगी कई सारी वीडियोस में कि आपका daily routine बहुत जादा माइने रखता है आपकी life में आपके goal पत हलाकि सुनने में ये बहुत छोटी सी चीज लगती है daily routine में आपको सुबा जल्दी उठना और उसके बाद meditation करना visualization करना और शाम को सोने से पहले आपको meditation और alpha level exercise करनी है और हाँ जैसा कि आप जानते हो इस routine को follow करने के लिए आपको पहुत जादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है आप अगर इस exercise को 15-15 मिनट में divide कर देंगे तो भी आपके केवल 45 मिनट खर्च होते हैं पूरे दिन के क्यों? सिंपल है ना? अब आपको सिल्वा mind control method के बारे में basically जानकारी तो हो गई है अब आप ये सोच रहे होंगे पर इस technique का इस्तिमाल करें कैसे? आपने अपनी life में कई बार देखा होगा आप अपना violet, mobile phone या कोई ऐसी चीज कहीं रख देते हो और फिर भूल जाते हो और उसके बाद आपको उस चीज की ज़िवरत पड़ती है लेकिन उस समय आपको याद नहीं आता कि वो चीज आपने कहां रखती है और आजकल तो लोगों की memory कुछ seconds में ही loss हो जाती है जैसे ऐसा होता है कि यार मैं कुछ करने वाला था अभी बिस अभी अभी मुझे ध्याना आया था कुछ करने के लिए लेकिन क्या था वो भूल जाते हो क्यों है न और ऐसे में हम कहते हैं कि लग रहा है मेरी यादश कमजोर हो चुकी है मुझे आप कुछ याद नहीं रहता मैं चीजों को भूलने लगा हूँ तो simple is that ऐसा कुछ नहीं होता आप भी कोई यादश्त कमजोर नहीं होती लेकिन ये जो भी कुछ है आप इसमें सुधार कर सकते हैं अब इसके लिए आपको सिर्फ एक चीज फॉलो करनी है आपको अपने माइंड को आलफा लेवल में ले कर जाना है यानि जैसे मान लीजिए आप कोई चीज भूल गए हो और अचानक से याद करनी है लेकिन वो याद नहीं आ रही है तो आपको वही एक्टिविटी करनी है जो आप जब कर रहे थे जब आपको याद था कि आपको क्या करना है यानि कि आप जानते थे कि मुझे ये करना है अभी करना है लेकिन आप भूल गए इसे ऐसे समझते हैं जैसे मैं वाश रूम जा रहा हूँ वाश्रूम जाते समय मुझे याद था कि मुझे अपनी नोटबुक अपने एक फ्रेंड को देनी है लेकिन उसके बाद मैं अपने रूम में आया और मैं टीवी देखने लगा फिर मेरे दिमाग में आ रहा था कि यार मुझे कुछ काम करना था मुझे कुछ करना था लेकिन वो क्या था मैं भूल रहा हूँ वो चीज आपको याद नहीं आती तो आपको ये तो पता होगा कि वो कुछ ऐसा था जब मैं वाश्रूम गया था तब मुझे कुछ याद आया था मुझे कोई काम करना है तो आप वापस से वाश्रूम जाएए 90% chances हैं कि आपको उसी जगा पर वोची याद आ जाएगी क्योंकि आपकी vibration वहाँ पर अब भी मौजूद होगी दूसरा तरीका है आप meditation करते हैं तो meditation में आप अपनी life में थोड़ा-थोड़ा समय पीछे जाएए जाएए एक गंटा पीछे आप क्या कर रहे थे उसको recreate कीजिए इस timing को बढ़ाते जाएए एक गंटा, दो गंटा, तीन गंटा, एक दिन, दो दिन इससे आपकी memory इतनी ज़्यादा sharp हो जाएगी कि आपको believe नहीं होगा and friends एक बात आपको बता दूँ यही वो technique है जिससे आप अपने पिछले जन्मों में भी जा सकते हैं anyway, वो method थोड़ा सा tough है याद रखना अपने mind से लड़ने की कोशिश नहीं करनी है जो आ रहा है उसे आने दो उसे सहज रूप से सुईकार करो क्योंकि असल बात तो यह है आपके साथ होई हर एक घटना हर एक वो पल आपका दिमाग कभी भूलता ही नहीं है वो सब कुछ आपके दिमाग की memory में hard disk में store हो जाता है बस आपको जरूवत है उस बंद कमरे में जाने की जहां सब कुछ store होता है हलाकि silver mind control method में कुछ और भी technique है लेकिन वो मुझे इतनी जादा powerful नहीं लगती है उनमें मुझे कुछ कमिया नजर आती है हाँ basically हो सकता है वो कमिया सिर्फ मुझे ही नजर आती हूँ बट believe me वीडियो अगर समझ में नहीं आई हो तो last time मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ कोल मिलाकर वीडियो का निचोर जो है silver mind control जो है आपको अपने दिमाग को बहुत sharp करना है subconscious mind की पावर का इस्तिमाल करना है तो आप meditation कीजी visualization कीजी अपने आप अप भरोसा कीजी कि आप वो कर सकते हो जो आप चाहते हो उसी में जीना शुरू कीजीए जो आप बनना चाते हो वैसा ही act कीजीए memory को तेज करने के लिए meditation करते समय एक एक करके अपने past में जाईए crumbize जैसे आदे घंटे पहले में क्या कर रहा था मैं टीवी देख रहा था उससे पहले में चाहे पी रहा था चाहे में शुगर कम थी डैड़ी एक news सुन रहे थे उसकी कुछ बाते मेरे कानों में आ रही थी वो बाते क्या थी सोची उन बातों के बारे में तुबारा सुनने की कुशिश किजी उन बातों को बस overall last वाली ये चीशे follow करोगे तो आप short में silver mind control method को समझ जाओगे और ये method ये technique आपकी पूरी life change कर सकती है पशर्त ये है फीडियो को entertainment के लिए ना देखी हो और knowledge के लिए ना देखी हो बस आपको apply करना सीखना चाहिए अगर आपको लगता है कि मेरे बातों में सच्चा ही है तो ये कर कर देखिए experience कीजिए अगर ये लगता है कि मैं जूट बोल रहा हूँ इस technique में कोई सच्चा ही नहीं है ये technique काम नहीं करती तो इस technique को follow करकर साबित कीजिए कि मैं गलत हूँ anyway आज के लिए इतना ही है मिलता हूँ next वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ छिल दें, बाबाए